नमस्क्रा दोस्तों मैं हुड़ोप्र जोटी और मैं आपका बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूटुब चैनल में आज की वीडियो में हम बात करने माले अगर आपको सर्दी जुकाम की बहुत जादा परिशानिया है सर्दी जुकाम की आप शिकार है वो किसी भी कारण वर्ष हो सकता है तो उसकी लिए एक होमियोपाथिक मैडिसीन है जो आप इस्तिमाल करके आपकी जो भी सर्दी जुकाम की तकलिफे है वो दूर कर सकते है विदावट अंटिबाइटिक तो उस मैडिसीन का नाम है बायो कॉ इसके बार में बात करेंगे लेकिन इस्ते पहले आपने मेरी यूटुब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिएगा अगर आपको बदिन दर्फ को जाता है तो बैसे कॉमन उन के तकलीफ अगर आपको हो रही है वह किसी भी कारन वेस्टि यस थी बैंटरिल इंफेक्शन है फिर आप पानी में भी गए इंपर मोसम में बदला हुआ है इन सारे कारनों के वज़े से अगर आपको कॉमन को बार आ होती है तो उसके लिए होमियोपैथी में एक मैडिसीन है जिसका नाम है बायो कॉंबिनेशन से इस्तिमार कर सकते हैं बहुत ही अच्छे रिजल्ट पा सकते हैं कॉमन कोल्ड को दूर करने के लिए जहां पर भी आपको सर्दी चुकाम की बहुत जादा परिशानिया होती है न है जो मदद करती है आपके सर्दी खासी को आपके भेते हुए नाउक भी चीक्व को रूकनी के लिए जोमार करती है आपके कॉमन कोल को ठीक करने के लिए तो उसके बारे में अब हम बात करते है है तो इसमें पहली मोडिसन मिली हुई है वह है फइरंफ फोस यह zeggen fraseł जोमें नाक से पानी बैने के साथ सिर्दत बहुत जादा है और खासी की तकलिफे भी बहुत जादा है तो वहाँ पर यह काली मूर मैडिसन दिया जाता है नेक्षो मैडिसन इसमें मिली हुई है वह है मैकफॉस यह जो मैडिसन यहाँ पर मोसम के बदलाव के वज़े से या फिर पानी में भीगने के वज़े से आपको सर्दी जो काम की तकलिफे होती है नाक से पानी बैता है साथी में आपको सिर्दर भी बहुत जादा रहता है आपको सर्दी जुकाम की परिशानिया होती है और सर्दी जुकाम जल्दी से ठीक नहीं होता है रिकरंट रहता है बार बार होने वाला यानि कि मैने में दो बार तीन बार आपको सर्दी जुकाम की तकलिफे होती है यहाँ पर आपकी इम्मुनिटी कम रहती है उसके वज़े स आपके गल्ले में आपको बहुत जादा खराश महिसुस होती है और उसके साथ-साथ आपको सर्दी जुकाम की बहुत जादा तकलिफे हैं तो वहाँ पर इनेटरमसर्फ मैडिसिन दिया जाता है ये जो सारे मैडिसिन्स मैंने बताए ये बायोपोंबिनेशन 6 टैप्लेट में मिले हुए है ये जो मैडिसिन है ये आपको कैसे सेवन करना है तो ये टैपलेट फारम में आता है इसका पिक्चर मेंने वीडियो में लगाया है ताकि आसानी से आप इसको पेचान सकते है तो इसके चार टैबलेट आपको दिन में तीन या चार बार लेने हैं आपकी डिसीज की फ्रिक्वेंसी अगर जादा है यानि कि जादा सर्दी जुकाम की तकलिफे रहती है तो इसका डोस आप बढ़ा भी सकते हैं इस मेडिसिन को लगातार सेवन करते हैं खाना खाने के आदे गंटे पहले फिर आदे गंटे बाल सुबर दो पेर शाम दिन में तीन बार तो बहुती अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं इस मेडिसिन को अगर आपको ऑनलाइन खरीदना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहता है उस पर डर क्लिक करके इस मेडिसिन को आप मंगवा सकते हैं और फिर नस्दी की होमियोपाथिक फार्मसी से भी खरीच सकते हैं जब आपको बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम की तकलिफे होती है और आपको एंटिबियोटिक नहीं लेना है तो बहाँ पर इमेडिसिन जरूर आप इस्तिमार कर सकते हैं और बहुत ही मैजिकल और अच्छी रिजल्ट देख सकते हैं एसी वीडियो के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए इस वीडियो को जादा से जादा लोगों में शेयर कीजिए जिनको भी सर्दी जुकाम की बहुत ज्य झाल